ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां मिजोरम में लैंडस्लाइड से 27 लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है। तूफान के कारण आइजोल में पत्थर की खदान भी ढह गई है। ये बड़ी खबर सामने आ रही है। मलबे में 6 से 7 लोगों के दबे होने की आशंका भी सामान्य जताई जा रही है। ये बड़ी खबर, लोगों को तलाश करने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है। बता दें कि मिजोरम में लैंडस्लाइड से 27 लोगों की अब तक मौत की खबर सामने आ रही है। चक्रवाती तूफान रेमल का नॉर्थ ईस्ट पर यह असर देखने को मिल रहा है, जहां लगातार लोग तूफान से परेशान हैं। असम में भी इस हादसे में 2 लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है। साथ ही आपको बता दें कि तूफान के कारण आइजोल में पत्थर की खदान भी ढह गई और मलबे में 6 से 7 लोगों के दबे होने की आशंका जताई जा रही है। ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं, जहां मलबे में अभी भी 6 से 7 लोग दबे होने की आशंका है। साथ ही बता दें कि लोगों को तलाश करने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन भी चलाया जा रहा है। ये बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां लैंडस्लाइड की वजह से लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। और मिजोरम की बात करें तो अब तक 27 लोगों ने अपनी जान गंवा दी है। चक्रवाती तूफान रेमल का नॉर्थ ईस्ट पर यह असर देखने को मिल रहा है। असम में भी इस हादसे में 2 लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है। तूफान के कारण आइजोल में भी पत्थर की खदान भी ढह गई। साथ ही आपको बता दें कि मलबे में अभी भी 6 से 7 लोगों के दबे होने की आशंका जताई जा रही है। ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं और लगातार लोगों को बचाने का प्रयास जारी है और इसी को लेकर लोगों को तलाश करने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन भी चलाया जा रहा है।